अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 23। इसमें हमें कहा है from an external point P, एक एक्सटर्नल point P है, two tangents P A and P B are drawn. Point P external point यानी कि आउटसाइड द circle है, और यहाँ से दो tangent PA और PB ड्रॉ किए गए हैं to a circle with centre O, और इस circle का centre जो है O है, हम मार्क कर देते हैं। एट point E, अब एक point E है और tangent is drawn, और उस पॉइंट पे circle पे एक tangent ड्रॉ किया गया है, सी डी tangent, जो PA और PB को C और D पॉइंट पे कट कर रहा है। और साथ में हमें कहा है कि अगर PA 10 centimetre है, PA 10 जो tangent है उसकी लेंथ 10 सेंटीमीटर है, तो हमें फाइंड करना है the perimeter of triangle PCD। तो गिवन लिख लेंगे जो जो हमें दिया हुआ है, और to find perimeter of triangle PCD। तो अभी कैसे करेंगे ध्यान से समझना। सबसे पहले हम देखेंगे जो एक्सटर्नल पॉइंट्स है ना, वहां से कौन से tangent जा रहे हैं, क्योंकि दो tangent जो एक एक्सटर्नल पॉइंट से जाते हैं ना, उनकी लेंथ हमेशा इक्वल होती है। तो सबसे पहले point P से PA और PB दो tangent है, तो हम लिख सकते हैं कि PA is equal to PB। और इसी तरह से point C से भी दो tangent जा रहे हैं, कौन से दो tangent बच्चा, CA is equal to CE। इसी तरह से point D से भी दो tangent है, DE और BD, DE is equal to BD। तीनों का रीजन सेम रहेगा, tangent drawn to a circle from an external point. अब हमें फाइंड क्या करना है, हमें फाइंड करना है perimeter of triangle PCD। अब PCD कौन सा ट्रायंगल है, ध्यान दो बच्चा पॉइंटर पे, ये वाला। किसी भी फिगर का perimeter sum of all side होता है। So perimeter of triangle PCD किसके इक्वल होगा, sum of all its side, तीनों साइड के सम के इक्वल। That mean PC, एक साइड इसकी PC है, देखो पॉइंटर पे ध्यान देना, plus CD, second side CD ये वाली, plus PD third side. Okay, अब नेक्स्ट PC को तो हम ब्रेक नहीं कर सकते क्योंकि PC तो एक सिंगल लाइन सेगमेंट है, तो PC को हम PC लिखेंगे। लेकिन CD दो पार्ट में डिवाइड हो सकती है बच्चा, कौन से दो पार्ट, एक है CE और एक DE। तो CD को हम CD की जगह CE plus DE लिख देंगे। ओके बच्चा, और प्लस PD, क्योंकि PD भी एक सिंगल लाइन है तो इसको भी हम एक्सपेंड नहीं कर सकते। अब आगे देखो बच्चा, PC को हम PC ही लिखेंगे अभी, और CE किसके इक्वल है, CA के। CE is equal to CA हमने प्रूव किया है, तो CE की जगह CA आ जाएगा, और DE किसके इक्वल है, BD के, तो DE की जगह BD लिख देंगे प्लस PD। अब आगे ध्यान देना बच्चा, is equal to अब PC plus CA अगर हम एक साथ कंबाइन करें तो हमें कौन सी लाइन सेगमेंट मिलती है, देखो PC ये वाली होगी और CA, पूरा PA मिल जाता है ना, PA tangent, तो PA लिख सकते हैं हम। और इसी तरह से BD plus PD, BD कौन सी है? ये वाली लाइन सेगमेंट और PD ये वाली, बड़ी वाली। तो ये मिलके क्या बनाते हैं? Tangent PB तो PA plus PB हो गया यहाँ पर हमारे पास। अब नेक्स्ट PA और PB भी इक्वल प्रूव किए हमने, देखो बच्चा इधर स्टार्टिंग में PA is equal to PB तो हम PB की जगह PA लिख सकते हैं? यस लिख सकते हैं। वैसे तो हम PA की जगह भी PB लिख सकते थे, लेकिन हमें क्वेश्चन में वैल्यू किसकी दी है? PA की दी है तो इसलिए हमने PB की जगह PA लिखा है। तो PA plus PA twice PA हो जाएगा, जैसे x plus x two x होता है तो PA plus PA two twice PA हो गया। और अब PA की जगह उसकी वैल्यू डाल दो PA कितना है बच्चा गिवन में देखो टेन सेंटीमीटर तो two into ten twenty centimetre. So perimeter of triangle PCD हमारा ट्वेंटी सेंटीमीटर हो गया।